अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे और अल्लाह का शुक्र है हम सब भी ठीक हैं। और ये मैं सुबह नाश्ता बना रही हूँ, अंडा पराठा, क्योंकि आज मुझे Alsi ki pinniyan बनानी थी और इसलिए मैं अपना काम जल्दी जल्दी से कर रही थी। और वैसे भी अब तो दो दिन से धूप निकल रही है, वो भी अच्छी खासी। <laughs> चलें, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह जिस हाल में भी रखे ठीक है। बस इंसान ही नाशुक्री करता है। ठंड हो तो हम कहते हैं कि ठंड बहुत है, और अगर धूप थोड़ी सी निकल आए तो हम कहते हैं ओहो कितनी गर्मी हो गई है। <laughs> बस ना, हम ही नाशुक्रे हैं। और ये मैंने Alsi ले ली है, इसको मैंने साफ़ कर लिया था अच्छी तरह और अब इसको मैं रोस्ट करूँगी। और इसे अब अच्छी तरह रोस्ट कर लेंगे। फिर साथ में ही मैंने चाय रख ली थी, सौंफ अजवाइन डाल दी है इसमें। और सौंफ अजवाइन मैं इसलिए डालती हूँ क्योंकि ये मुझे बहुत पसंद है और <laughs> जब कभी ये ख़त्म हुई हो तो मैं चाय ही नहीं पीती और इसलिए ये मस्ट है कि मैं ये डालती ही डालती हूँ। और अब ये इसको हम जग में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। ये थोड़ी सी ज़्यादा मुझसे Alsi डल गई थी तो जग सही से चल नहीं रहा था, तो ये मोटी मोटी सी ग्राइंड हुई है। वो तो चले कोई नहीं, मोटी भी हो तो चल जाता है, अच्छी लगती है जब खाते हुए क्रंची क्रंची से। तो अब मैं चाय डालती हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी सी थकावट महसूस हो रही थी, तो फिर मुझे ऐसे लगता है कि शायद चाय पीने से मैं फ़्रेश हो जाती हूँ, शायद मुझे ही लगता है। अगर आपको भी लगता है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और अब ये मैंने बादाम ले लिए हैं, इनको अच्छी तरह मैंने रोस्ट किया है ताकि इसकी स्मेल वगैरह स्मेल वगैरह ख़त्म हो जाए। और अच्छा टेस्ट आए, इसलिए इसको अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे। और साथ साथ चाय भी पी रही हूँ। <laughs> हम इसको भी हम ग्राइंड कर लेंगे। इसको मैंने इतना बारीक नहीं किया था, बस नॉर्मल सा ही था। वो फिर क्योंकि जब हम वो लड्डू बनाते हैं ना मतलब pinniyan बनाते हैं तो फिर नज़र आते हैं, अच्छे लगते हैं। और ये मैंने मक्खन बना लिया था। तो इसको मैं गरम करूँगी घी बनाने के लिए। घी भी हमारा रेडी हो गया है। ये गुड़ ले लिया था मैंने तकरीबन एक किलो। और ये सिस्टर मुझे फिर दही बड़े दे गई थी। बारह एक बजे का टाइम हो रहा था। तो वैसे तो मैं जब कुछ बनाती हूँ तो मैं खाना पीना बिल्कुल भूल जाती हूँ। <laughs> तो फिर मैंने बस वो भी खा लिए थोड़े से। और धूप देखें अच्छी खासी है। और ये विंडो वाले भी आ गए थे। फिर इसलिए मेरा थोड़ा सा काम रुक गया था, क्योंकि उन्होंने किचन में ही लगानी थी। और बस अब ये घी छान लेंगे। Alsi ki pinniyan हों और बग़ैर देसी घी के, फिर तो कोई फ़ायदा नहीं है। <laughs> और ये अलसी वैसे भी बहुत अच्छी है, घुटनों के दर्द के लिए, कमर के दर्द के लिए, हर तरह ये बहुत अच्छी है। तो इसे आप ज़रूर ट्राई करें। सर्दियों में तो एक बार ज़रूर खानी चाहिए ना, बहुत अच्छी है ये। और ये मैंने आटा ले लिया था डेढ़ किलो, और घी डाल के फिर इसमें आटा भूनेंगे अच्छी तरह से। जब तक ये लाइट गोल्डन ना हो जाए तब तक हम इसे अच्छी तरह भूनेंगे। ये देखिए अब इसका कलर चेंज हो रहा है। घी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो फिर मैंने डाल दिया। इस हिसाब से तकरीबन एक किलो घी मेरा डल गया था ना, तो साथ में फिर मैंने गुड़ ले लिया था। इसमें थोड़ा सा पानी मैंने ऐड किया है क्योंकि इसे मेल्ट करना था, तो वो मेरे से टूट नहीं रहा था। <laughs> तो इसलिए मैंने ऐसे ही इसे पानी में मेल्ट किया है।
आटा भी हमारा बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। ये ज़्यादा था तो फिर मैंने कम कर दिया मतलब थोड़ा सा निकाल दिया। क्योंकि अगर ज़्यादा मीठा हो जाए तो फिर वो pinniyan जो हैं वो खाई भी नहीं जाती। तो इसलिए इसमें नॉर्मल ही होना चाहिए। ये देखिए अब ये रेडी हो गया। ये कोई चास नहीं बनानी हमने, बस ये मेल्ट करना है बस। और अब इसकी भुनाई भी अच्छी तरह हो गई है। मैं इसमें Alsi ऐड कर दूँगी और वो भी थोड़ी थोड़ी सी, ताकि वो अच्छी तरह मिक्स हो जाए। Alsi तो ऑलरेडी हमने अच्छी तरह से भुना हुआ है तो इसको, इसकी ज़रूरत नहीं है। वो बस इसको मिक्स कर रही हूँ इसलिए। अब बादाम डाल दिए हैं मैंने साथ ही। और फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया था। और अब मैं इसमें ये गुड़ का लिक्विड जो बनाया है वो डाल रही हूँ। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। माशाल्लाह से इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी और खाने में भी इतनी ही अच्छी है ये। और सेहत के लिए तो फिर बहुत ही अच्छी है ना। और आप ये ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी तो आपको मिल ही गई है। और ये मैं इसके लड्डू कहूँ या pinniyan, अब मैं इसके लड्डू बना रही हूँ। इतना गर्म था ना कि वो बस देखें मेरे हैंड भी कैसे रेड हो गए हैं, क्योंकि ये गरम गरम ही वो pinniyan बनती हैं। जब ये ठंडा हो हो जाए तो वो फिर अच्छी तरह से बनती नहीं है, इसलिए गरम गरम ही बनती हैं। तो मैंने अपनी सिस्टर से कहा कि आप भी बना दो, कहती नहीं <laughs> मुझसे तो नहीं बन रही, पता नहीं तुम कैसे बना रही हो। मैंने कहा बस देख लें। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।